अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to another video. अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि Pakistan क्रिकेट बोर्ड में आजकल के दिनों में क्या चल रहा है, PCB के हेडक्वार्टर कज़ाफ़ी स्टेडियम लाहौर में रोज़ाना के हिसाब से क्या मीटिंग्स हो रही हैं और अब तक PSL9 जो कि सर पे है, जिसका शेड्यूल भी ऑफिशियली अनाउंस हो चुका है, सत्रह फरवरी से शुरू होना है, कुछ ही दिन रह गए हैं, उसके लिए अब तक क्या प्रिपरेशन हुई हैं, क्या स्टेडियम्स में तैयारियाँ शुरू हो चुकी हैं, जो chairs installation का टेंडर आया था हमने टाइम टू टाइम आपको अपडेट किया था, सोलर पैनल्स का जो बताया था, इस तरह से स्क्रीन्स का, उसका अब तक क्या बना। चले मैं थोड़ा और सिंपल कर देता हूँ कि आप लोगों को पता है कि Pindi International Cricket Stadium के लिए जो फाइबर ग्लास chairs installation का टेंडर इशू हुआ था, जिसके लिए रिसेंटली PCB के chairman Zaka Ashraf and CEO Salman Naseer ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की कि उसका काम जो है वो फाइनल मराइल में पहुंच गया, ऑलमोस्ट अप्रूव होने को है, और उन्होंने बताया कि जल्द chairs installation शुरू कर दी जाएगी। तो उसकी अब तक क्या अपडेट है, यकीनन आप में से बहुत से लोगों को इन सवालों का जवाब मालूम नहीं होगा। हाँ, मैंने अपनी कोशिश रखी कि आपको यहाँ तक अपडेट रखूँ, लेकिन क्या आपको पता है कि PCB के इनसाइड क्या चल रहा है? PSL9 sir पे है, प्लेयर्स के लिए एनओसी तक अलाउ नहीं कर रहे कि आप इंटरनेशनल लीग टी ट्वेंटी जो शुरू हो रहा है दुबई में जो होता है, लेकिन अपनी T10 League अरेंज करवा रहे हैं, वो भी PSL9 से पहले। PSL9 की प्रिपरेशंस तो शुरू कर लो, फिर T10 League की साइड जाओ। आपको पता है कि गवर्नमेंट एंड PCB के दरमियान क्या मामला चले। PSL9 की प्रिपरेशंस की परवाह ही नहीं है, पीएसएल गई तेल लेने, यहाँ पे पीएसएल से पहले T10 League लॉन्च करवा रहे हैं, क्योंकि भाई पैसों का मामला है और प्लेयर्स को कह रहे हैं कि ये T10 League खेलो लेकिन इंटरनेशनल लीग टी ट्वेंटी के लिए एनओसी नहीं मिलेगा, जो कि PCB डिसाइड कर रहा था कि पच्चीस छब्बीस जनवरी से उसके मैचेस कराए जाएं और तीन से छः मैचेस उसके होस्ट हों। दूसरी तरफ यहाँ नेशनल स्टेडियम कराची में पच्चीस जनवरी से S P L Sindh Premier League शुरू हो रही है, जो कि पच्चीस से फिफ्थ फरवरी तक जाएगी। भाई खच बची हुई है PCB में PSL9 से पहले पहले लीग्स पे लीग। मैं सारी चीज़ों की तरफ आता हूँ डिटेल में। आज की वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, आपने एंड तक मेरे साथ रहना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको आने वाली अपडेट्स भी मिलती रहें, और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। ऊपर से केयर टेकर के पी गवर्नमेंट के वजीर बराए खेल उमूर रजीबुल्लाह मरवत पहुंचे हुए कज़ाफ़ी स्टेडियम लाहौर। वहाँ पर उन्होंने पंजाब के स्पोर्ट्स मिनिस्टर जो कि चीफ सेलेक्टर भी हैं माशाल्लाह से Pakistan क्रिकेट टीम के, वहाब रियाज के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई। Gaddafi stadium Lahore PCB headquarter में ज़का अशरफ के साथ मीटिंग भी हुई, जो मैंने आपको टाइम टू टाइम अपडेट किया। वो रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि भैया आप हमारे ग्रीन सिग्नल का वेट कर रहे हैं, हम तो आपको कह रहे हैं आके Peshawar में PSL9 से पहले एग्जीबिशन इनॉगरल मैच होस्ट करें, जो कि मैं सब कुछ आपको टाइम टू टाइम अपडेट करने की कोशिश तो कर रहा हूँ, लेकिन ऊपर से गवर्नमेंट भी बीच में आ गई है। अब PCB वर्सेस गवर्नमेंट चल रहा है। चलो मैं आपको सारी स्टोरी शुरू से समझा देता हूँ, बहुत सी चीज़ें मैंने यहाँ पे ऐड कर दी, आप थोड़ा कंफ्यूज हो जाएंगे। मैं शुरू से आपको समझा देता हूँ कि असल में हो क्या रहा है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें मिक्सअप हो गई हैं। Pakistan क्रिकेट बोर्ड का काम था कि वो सिर्फ PSL9 पे फोकस करती और PSL9 की प्रिपरेशन के लिए काम शुरू कर देती, Peshawar में इनॉगरल मैच पे फोकस करती ताकि अगले एडिशन में डोमेस्टिक क्रिकेट में Peshawar के दोनों स्टेडियम यूटिलाइज हो सके। सिर्फ इन दो कामों पे फोकस करना चाहिए था इस वक्त PCB ज़का अशरफ को, लेकिन उन्होंने तो T10 League फलाना ढिमकाना पता नहीं क्या क्या बीच में ला दिए। इन सब चक्रों की वजह से Pakistan क्रिकेट टीम के बीच में भी फूट पड़ी हुई है, दिखे या ना दिखे लेकिन पता लग रहा होता है, जिसकी वजह से प्लेयर्स अपने क्रिकेट पे फोकस नहीं कर पा रहे होते। उन्होंने भी बस लीग्स पे फोकस किया हुआ कि पैसे कमाए किसी तरीके से। रिजल्ट आपके सामने है। ऊपर से T twenty world cup twenty twenty four भी आ रहा है और रिसेंटली जो फैसले किए कैप्टन हटाने के, वहीं से सारी खराबियाँ शुरू हुई। खैर आप आगे वीडियो में साथ रहिए, पॉपकॉर्न उठा ले, स्टोरी यहाँ से शुरू कर लेते हैं। आपको याद होगा Pindi International Cricket Stadium के लिए PCB की तरफ से फाइबर ग्लास चेयर्स इंस्टॉलेशन का टेंडर इशू हुआ था। उसके अलावा स्क्रीन इंस्टॉलेशन का टेंडर भी इशू हुआ था, जिम इक्विपमेंट का भी, जो कि मैंने आपको अब तक अपडेट रखा, और सोलर पैनल्स का भी आपको बताया था। ये तमाम तर प्रिपरेशन थी एक तरह से पीएसएल के लिए। लेकिन सबसे पहले स्क्रीन इंस्टॉलेशन का टेंडर कैंसिल हुआ। ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी आपके साथ मैं ऐड कर रहा हूँ, स्क्रीन पे आप रीड भी कर सकते हैं। PCB ने खुद कैंसिल किया क्योंकि यहाँ पे भी अरबों लगने थे। ऊपर से आपको याद होगा गवर्नमेंट ने नोटिफिकेशन जारी की हुई थी, केयर टेकर जो पीएम थे अनवारुल हक काकड़ साहब की तरफ से भी, काकड़ साहब ने आईपीसी मिनिस्ट्री ने कहा हुआ था कि भाई इस तरह के कोई भी कॉन्ट्रैक्ट आपने साइन नहीं करने जो लॉन्ग टर्म हो, आपने डे टू डे जो भी सिर्फ उसको डील करना है।
मामलात हों।
कोई भी बड़ा स्टेप या कोई भी कॉन्ट्रैक्ट साइन करने से पहले, कोई भी डील वगैरह करने से पहले आपको गवर्नमेंट से अप्रूवल लेनी होगी। जिस तरह से जो मीडिया राइट्स की बिड्स हुई थी उसकी अप्रूवल पहले गवर्नमेंट से ली थी। और ये जो आप खुश हो रहे हैं ना, PCB ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी जल्दी जल्दी में कर ली कि भाई हमें इस बार मुनाफा हुआ डिजिटल मीडिया राइट्स और मीडिया राइट्स सोल्ड करके। भाई साहब ये इससे भी बेहतर हो सकता था। PCB ने बेस प्राइस भी मोर देन सेवन बिलियन रखी हुई थी एंड आप इसको प्रीवियस ईयर से कंपेयर ना करें, डॉलर भी ऊपर गया, महंगाई भी आई है। बेस प्राइस को तो PCB ने जल्दी जल्दी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके वो छुपा दिया और ये बताया कि हमें 45% जो है इजाफा हुआ इस बार, और मीडिया राइट जो है वो 6.25 बिलियन की ए स्पोर्ट्स ने विन कर ली और भाई ये वो हलचल मचा दी। पीटीवी स्पोर्ट्स एंड जियो ने जो बिड लगाया था वो तो 5.25, 5.30 उससे ऊपर गई नहीं। जो बेस प्राइस PCB ने रखी थी वो मोर देन सेवन थी, उस तक ही रीच नहीं किया। खैर ये अलग मामला है। सो ये स्टोरी समझाने का मतलब ये था कि PCB अब जो भी काम करता है उसको पहले गवर्नमेंट से अप्रूवल लेना पड़ती। और आपको याद होगा कि वैसे भी एक्सटेंशन मिली हुई है PCB के ज़का अशरफ चेयरमैन को फोर्थ फरवरी तक। उसके बाद PCB को इलेक्शन करवा रहे हैं चेयरमैन के लिए, बीओजीज बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के लिए। सो खैर back to the point, screen installation का टेंडर कैंसिल हुआ। उसके बाद chairs installation का बताया गया। सीईओ सलमान नसीर ने आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी सुना कि ये स्टैंड में जल्द chairs installation शुरू कर दी जाएगी, वो फाइनल मराहिल में दाखिल है, बस आलमोस्ट अप्रूवल मिलने को है, लेकिन वो भी कैंसिल होता हुआ दिखाई दे रहा है। आज ही एक मीटिंग करवानी थी PCB ने बीओजीज की, बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की, वो भी गवर्नमेंट के कहने पे कैंसिल हो गई। chairs installation का भी बताया जा रहा है कि वो भी कैंसिल हो गई। और अब आपको कुछ इस तरह से शादियों शामियानों वाली चेयर्स दिखने वाली हैं, अगर तो जल्द से जल्द गवर्नमेंट ने chairs installation के अप्रूवल के लिए कोई स्टेप ना लिया, क्योंकि according to caretaker government PCB के अख्तियारात महदूद हैं और ये तमाम तर मामलात हमारे अप्रूवल के बगैर नहीं हो सकते। ऊपर से PCB मैनेजमेंट कमेटी के सरबराह ज़का अशरफ ने मुल्क में T10 League का इनेकाद का मनसूबा बनाया था। ये भी नोट कर ले, ये इंपॉर्टेंट है, ये मिस नहीं कीजिएगा। ये स्टोरी भी आपको समझा रहा हूँ, फिर एंड में कंक्लूजन भी ऐड कर दूंगा, आपको सारा समझ आ जाएगा। T10 League में Pakistan क्रिकेट बोर्ड ज़का अशरफ साहब कॉन्ट्रैक्ट साइन कर रहे थे। इंग्लिश क्रिकेट काउंटी का जो एक क्लब है मिडल सेक्स, उनके साथ बातचीत का आगाज़ किया गया और 24 से 26 जनवरी तक रावलपिंडी Pindi Cricket Stadium में नुमाइशी मैचेस के लिए मनसूबाबंदी की गई।
इस इवेंट के लिए चालीस रुकनी उनके जो मेंबर्स थे, जो काउंटी क्रिकेट वहाँ पे खेलते हैं, इंग्लिश क्रिकेटर्स जिसमें फ़ीमेल और मेल क्रिकेटर्स शामिल थे, साथ में इंग्लैंड के ऑफिशियल्स भी शामिल थे जिनका Pakistan का दौरा करने की तवक्को थी, जिसमें लीग जो टी टेन लीग ये करवाना चाह रहे थे उसका लोगों की नकाब मतलब एक तरह से रूनुमाई भी करनी थी। लेकिन मज़े की बात यह है कि इस लीग को अरेंज करवाने पर Pakistan क्रिकेट बोर्ड ने गवर्नमेंट के साथ डिस्कशन की, इजाज़त लेने की कोशिश की, डेलीगेशन गई थी PCB की, आईपीसी मिनिस्ट्री को राज़ी करना चाहा लेकिन वो राज़ी नहीं हुई। हुकूमत से इजाज़त लेने के बावजूद भी इजाज़त नहीं दी गई। ज़राए के मुताबिक वो बता रहे थे कि फाइव मेंबर्स की डेलीगेशन थी, पाँच रुकनी वफद गई थी आईपीसी मिनिस्ट्री। वहाँ पे उन्होंने तफसीली प्रोजेक्ट की ब्रीफिंग दी कि हम इस तरह से टी टेन लीग करवा रहे हैं, जिस पे अलग से तकरीबन तीस करोड़ अट्ठाईस करोड़ तक खर्चा आना था, जिस पर गवर्नमेंट ने कदाफी स्टेडियम लाहौर PCB के हेडक्वार्टर ख़त भेजा और वहाँ पे उन्होंने ठीक ठाक सुना दी PCB को, जिसमें उन्होंने क्लियरली PCB के चेयरमैन को उनके जो सरगर्मियाँ हैं उसके मामलात को रोज़मर्रा तक महदूद रखे। राय के मुताबिक ये भी बताया गया कि स्टेडियम में कुर्सियाँ, सोलर पैनल्स और पंखे लगाने पर पाबंदी लगाने की हिदायत की गई। पंखे का जो पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस में ज़का साहब बता रहे थे कि हम चाह रहे हैं कि चेयर्स के ऊपर छत के नीचे ऐसे पंखे भी हों जो कूलिंग इफेक्ट दे। भाई आपको मैंने सारा अपडेट किया था, उस पर ठीक ठाक गवर्नमेंट ने देखे, मैंने आपको कहा था जब तक इलेक्शन नहीं हो जाते, प्रॉपर कोई गवर्नमेंट नहीं आ जाती, प्रॉपर कोई PCB की टीम नहीं आ जाती, उनको प्रॉपर तीन इयर्स का टाइम नहीं दिया जाता, तब तक ये मामलात नहीं सेट होने वाले। कोई चेयरमैन करप्शन करता है तो कोई काम करता है, जो भी कर रहा हो, ऊपर से दूसरी पार्टी आ जाती है, वो उसकी टांगें खींच लेता है, फिर अगली पार्टी अलग से आ जाती है। अब जो एक्स चेयरमैन थे नजम सेठी, उनके जो उनकी जो मैनेजमेंट कमेटी थी, उनके जो मेंबर्स थे वो गर्म हुए हैं ट्विटर पे कि जल्द से जल्द ज़का अशरफ को हटाओ, हमारी बारी आने दो, नजम सेठी ठीक थे ये तो वो। भाई हर एक चेयरमैन ने अपनी टीम पाली हुई है। ये तो हाल है Pakistan क्रिकेट बोर्ड का, ये तो चल रहा है PCB में। तो आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं आगे infrastructure में अपग्रेडेशन के लिए? और इस हालात के बावजूद भी आईसीसी ने चैम्पियंस ट्रॉफी 2025 होस्ट करने के लिए दी हुई है। इन मामलात का आईसीसी को, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल को पता चला ना, तो जो काम श्रीलंका के साथ किया ना वो PCB के साथ भी कर देगा। जो उनकी थोड़ी बहुत पॉलिटिक्स बीच में इन्वॉल्व हुई, गवर्नमेंट इन्वॉल्व हुई, तो आईसीसी ने श्रीलंका पे बैन लगा दिया। और जो अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप था वो भी श्रीलंका ने होस्ट करना था, वो भी साउथ अफ्रीका शिफ्ट करवा दिया। यहाँ PCB में जो चल रहा है ना, आईसीसी को पता चला कि ये मामला है, उन्होंने चैंपियंस ट्रॉफी तो क्या पूरा बैन लगवा देना है और चैंपियंस ट्रॉफी भी शिफ्ट करवा देनी है। और अभी तो एक पॉइंट रहता है वो समझ लें, फिर एंड करेंगे इस वीडियो को। ज़का साहब चाह रहे थे कि जल्द से जल्द जो है ना B O Gs, board of governors जितने भी उनकी मीटिंग कराई जाए, क्योंकि फोर्थ फरवरी तक फिर ज़का साहब की एक्सटेंशन फिनिश हो रही, वो एक्सपायर हो जाएंगे, फिर नए चेयरमैन या फिर अब वो आगे मोर एक्सटेंड कर पाते हैं या नहीं, वो तो आगे आने वाला टाइम बताएगा। अभी ऊपर से इलेक्शन भी है सर पे। गवर्नमेंट ने PCB को ये याद दहानी भी करवाई कि जो एमओयू साइन हुआ है उसके मुताबिक आपने किसी भी क्रिकेट बोर्ड के साथ किसी भी मामले पर दस्तखत नहीं करने विदाउट अप्रूवल, विदाउट आस्किंग। यहाँ पे जी PCB बाकी क्रिकेट बोर्ड्स के साथ टी टेन लीग लॉन्च करने में बिजी है। गवर्नमेंट ने ठीक ठाक एक्शन ले लिया कि आपका काम है PSL9 की प्रिपरेशन करना, ये टाइम इतना थोड़ा सा रह गया है, आप किन चीज़ों में बिजी हैं। वो chairs installation infrastructure के लिए जो थोड़ा बहुत काम होना था, स्क्रीन बाकी चीज़ें छोड़े, वो तक मना करवा दिया। अब देखते हैं गवर्नमेंट क्या करती है। सो आज जो मीटिंग करवा रहे थे जल्दी जल्दी में PCB के चेयरमैन ज़का अशरफ, वो भी कैंसिल कर दी गई गवर्नमेंट के कहने पे, वो फिर PCB को कैंसिल करना पड़ी।
अब गवर्निंग बोर्ड की पहली मीटिंग एक हफ्ते में होने का इम्कान है, जिसमें चेयरमैन के लिए नामजदगियाँ वसूल करने का शेड्यूल जारी होगा। उसके बाद एतराज़ जमा किए जा सकेंगे, इनकी समाअत होगी, फिर कागजात नामजदगी वापस लिए जा सकेंगे, उसके बाद हतमी फ़हरिस्त का ऐलान होगा। वैसे तो आमतौर पर सरपरस्त आला जो होता है, पैटर्न चीफ, वज़ीर आज़म, उनकी जानिब से नामजद करदा शख्सियत में से किसी किसी को बोर्ड का चेयरमैन बना दिया जाता है, लेकिन जो मौजूदा सूरत हाल है वो मुख्तलिफ है, जिसमें गवर्निंग बोर्ड की मीटिंग के बाद मैनेजमेंट कमेटी तहलील हो जाएगी। खैर, लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, इन मामलात को आप इतना सिंपल करके समझ लें कि अब PCB के चेयरमैन ज़का अशरफ की छुट्टी होने वाली है, ऊपर से इलेक्शन भी आ रहे हैं, अब कोई नया चेयरमैन आता है या ज़का अशरफ मजीद एक्सटेंड होते हैं। सो ये सब कुछ चल रहा है आजकल Pakistan क्रिकेट बोर्ड में। आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं आपको आगे भी अपडेट करता रहूँगा। आप सोशल मीडिया हैंडल्स पर आके फॉलो कर लें। इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।